जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। <clears throat> तो बेटा जी आज लेक्चर नंबर एट हम लोग कवर करने जा रहे हैं और लेक्चर नंबर एट में हम आज बात करेंगे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो की, क्योंकि लेक्चर नंबर सेवन की अगर हम बात करें, देखो थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं लेक्चर नंबर एट को करने से पहले थोड़ा सा प्रीवियस वाला लेक्चर हम लोग कवर कर लेते हैं। तो देखो लेक्चर नंबर सेवन में हमने आपको वर्कमैन कंपनसेशन और आपका इन्वेस्टमेंट फ्लैक्चुएशन रिजर्व के बारे में कंप्लीट कराया था आपको। फिर लेक्चर नंबर सिक्स की अगर हम बात करें तो वहाँ पे हमने आपको अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल समझाया था, जिसमें मैंने आपको सारी जर्नल एंट्री बता दी थी एडमिशन से लेकर रिटायरमेंट और डेथ से भी रिलेटेड। उससे पहले लेक्चर नंबर फाइव में मैंने आपको गुडविल को कैलकुलेट करने के सारे मेथड बता दिए थे, जिसमें आपने average profit method, super profit method, capitalisation profit method, इनको आपने क्या किया था बाबू, कवर किया था। उसके बाद हमने अपना ये आपका क्या कहते हैं profit and loss appropriation, part Indian partner capital account, ये सब आपका आपका lecture number two, lecture number three में ये कवर करा दिया था। ठीक है, लेक्चर नंबर टू में अगर हम बात करें तो हमने ढेर सारे एडजस्टमेंट देखे थे, जिनमें गारंटी आ गया था, इंटरेस्ट ऑन लोन आ गया था, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आ गया था, ड्राइंग की ये सारे मेथड आ गए थे, जिसमें आपने monthly drawing, quarterly drawing, half yearly drawing के साथ साथ आपने ये product method, simple method, average period method, इन सब को हमने आपको लेक्चर नंबर टू में कवर करा दिया है। तो आप क्या कर सकते हैं कि जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है, आपका class 12 की प्लेलिस्ट बनी है, आप उस प्लेलिस्ट पे जाके अगर आपने कोई भी लेक्चर मिस किया है तो आप वहाँ से जाकर इन सबको आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर आज की क्लास में हम लोग क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं बेटा। आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। और ये जो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है ये आपका आज एडमिशन को लेकर हम चल रहे हैं। इसको लेकर चल रहे हैं, एडमिशन को लेकर चल रहे हैं। एडमिशन वाला पॉइंट अगर आज कवर हो जाएगा तो फिर हम रिटायरमेंट और डेथ वाला न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या करेंगे, देखेंगे। क्लियर हो गया पॉइंट? तो सभी लोग हेडिंग डाल दीजिए न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो और लिख दीजिएगा ब्रैकेट में in case of the admission. तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन या सबसे पहला केस क्या कहता है, व्हेन, पहला लिखिएगा ज़रा सभी लोग, when no information is given. पहला केस लिखिए ज़रा सभी लोग, when no information is given.
When no information is given, ठीक है। जैसे ध्यान देंगे बेटा जी, दो पार्टनर हैं आपके, हम सीधा प्रैक्टिकल से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। कितने पार्टनर हैं आपके? दो पार्टनर हैं। इनका जो पीएसआर है वो आपका है थ्री इज टू टू। इनका जो पीएसआर है वो आपका क्या है? थ्री इज टू टू है, यानी ये अपने प्रॉफिट को थ्री इज टू टू के रेशियो में बांटते हैं। सी को इन्होंने वन अपॉन फाइव शेयर के लिए एडमिट कर दिया। सी को इन्होंने कितने शेयर के लिए एडमिट किया है? वन अपॉन फाइव शेयर के लिए एडमिट किया। अब आपसे क्वेश्चन कहता है कि calculate new profit sharing ratio of A, B and C. आपसे क्वेश्चन कहता है कि आप इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या करो, कैलकुलेट करो। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि दो पार्टनर थे, एक नया पार्टनर एडमिट हुआ और कितने के लिए एडमिट हुआ, वन अपॉन फाइव शेयर के लिए एडमिट हुआ। इसके आगे कोई भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको नहीं दी गई है, इसके आगे कोई भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको नहीं दी गई है। तो सर कैसे इसको निकालेंगे, हम कैसे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालेंगे? तो इसको करने के लिए आपको सबसे पहले कुछ स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ, उन्हीं स्टेप से आप अपना न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। देखो बेटा, सबसे पहले आपको अज्यूम करना है कि ये आपका टोटल प्रॉफिट है। ये आपका क्या है बेटा, टोटल प्रॉफिट है। और इस टोटल प्रॉफिट का जो वैल्यू है वो कितना रुपया है, एक रुपया है, ठीक है। इस टोटल प्रॉफिट का वैल्यू कितना है, एक रुपया है। अब ये हो गया आपका पहला स्टेप। अब दूसरा स्टेप कि न्यू पार्टनर शेयर कितना है आपका, न्यू पार्टनर शेयर कितना है, साथ ही साथ लिखते रहिएगा मेरा, साथ ही साथ आप लोग लिखते रहिए। तो न्यू पार्टनर शेयर ये तो आपको क्वेश्चन से ही पता चल जाएगा, वन अपॉन फिफ्थ। अब तीसरा स्टेप हमारा कहता है कि आप मुझे बताइए कि रिमेनिंग शेयर कितना है, रिमेनिंग रेशियो या remaining share after, remaining share after deducted, after deducted new partner share, after deducted new partner share. मतलब क्या है इसका कि भाई आपके पास टोटल प्रॉफिट कितना था, वन, और आपने अगर एक रुपए में से नए वाले को एक बटा पाँच दे दिया, नए वाले को कितना दे दिया, एक बटा पाँच दे दिया, तो आपके पास बचा कितना? तो कैसे निकालेंगे सर, एलसीएम लेंगे, इसके नीचे वन, इधर क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, कितना आएगा आपका फाइव, नीचे वाले से डिवाइड, ऊपर वाले से मल्टीप्लाई।
कितना आएगा? फाइव। और यहाँ से जब आप फाइव को फाइव से डिवाइड करोगे वन आएगा, वन का वन से इंटू करोगे कितना आएगा? वन। तो यानी आपका बचा हुआ हिस्सा कितना आ गया? फोर अपॉन फाइव। इतना समझ में आ गया? ये तीन स्टेप समझ में आ गए। अब चौथा स्टेप देखिए, जो आपका रिमेनिंग शेयर है, जो आपका क्या है बेटा, रिमेनिंग शेयर है, विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड। ये लाइन जरूर लिख लीजिएगा ताकि आपके काम आएगा आगे चल के। Will be distributed between old partner in old ratio, old partner in old ratio. तो जो आपका रिमेनिंग शेयर है, जो आपका क्या है बाबू, रिमेनिंग शेयर। अब आप कहोगे कि सर हमारा रिमेनिंग शेयर है कितना? क्यों नहीं भाई, फोर अपॉन फाइव है ना। तो इस फोर अपॉन फाइव को आपको किसको देना है? ए को देना है और किसको देना है? बी को देना है। और वो भी किस रेशियो में? इनके ओल्ड रेशियो में। ओल्ड रेशियो कितना है? थ्री इज टू टू है। यानी ए का न्यू रे, ए का शेयर कितना होगा? Four upon five into three upon five. B का कितना होगा आपका? Four upon five into two upon five. बेटा यहाँ पे कितना आ जाएगा? ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे कितना आ जाएगा? Eight upon twenty five. A और बी का न्यू रेशियो आ गया कि नहीं आ गया? ए और बी का न्यू रेशियो आ गया कि नहीं आ गया? अब देखो सी का तो न्यू रेशियो निकालना पड़ेगा या सी का न्यू रेशियो दिया गया है? देखो सी का न्यू रेशियो दिया गया है और सी का न्यू रेशियो कितना है? वन अपॉन फाइव। लेकिन हाँ, आपको बेस बराबर करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा? बेस बराबर करना पड़ेगा। तो बेस बराबर करने के लिए आपको पाँच से ऊपर पाँच से नीचे, यानी कितना आ जाएगा? फाइव अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो न्यू रेशियो आ गया आपका twelve is to eight is to five. Concept clear? Concept clear? चलिए बहुत सुंदर। अब इसी के साथ हम लोग सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी क्या कर लेते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं, क्योंकि उसकी अलग से हम कोई, आ, उसका अलग से कोई हम लेक्चर नहीं रिकॉर्ड करने वाले हैं। इसी में ही सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी समझ लेते हैं। आपको याद हो लेक्चर नंबर फाइव में जब मैं आपको गुडविल पढ़ा रहा था तो मैंने आपसे कहा था कि एडमिशन के केस में गुडविल बांटी जाएगी सेक्रीफाइसिंग रेशियो के रेश-, अनु-, सेक्रीफाइसिंग के अनुसार, और एडम-, अ, रिटायरमेंट और डेथ में, रिटायरमेंट और डेथ में गुडविल बांटी जाएगी आपकी गेनिंग रेशियो के अनुसार। बताया था कि नहीं बताया था? और मैंने ये भी बताया था कि जब न्यू Profit Sharing Ratio कराऊंगा तो आपको ये सेक्रीफाइसिंग करा दूंगा। तो देखो सेक्रीफाइसिंग का, लेकिन उस समय मैंने आपको एक फॉर्मूला ज़रूर बताया था, और वो फॉर्मूला क्या था आपका? Old ratio minus new ratio, old ratio minus क्या आपका न्यू रेशियो। और एक चीज़ और जहां ध्यान दीजिएगा, ये जो सेक्रीफाइसिंग निकाला जाएगा, जो सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाला जाएगा वो सिर्फ और सिर्फ ओल्ड पार्टनर का निकाला जाएगा। किसका निकाला जाएगा? ओल्ड पार्टनर का। सर नया पार्टनर का अगर मान लो निकाल दिए तो, तो आपसे बड़ा गधा कोई नहीं है, क्योंकि अगर आपने नया का निकाला तो, क्योंकि नया वाला तो पा रहा है ना, वो कहाँ सेक्रीफाई कर रहा है बताइए ज़रा, क्या वो पा वो छोड़ रहा है कि वो प्राप्त कर रहा है? तो उसका क्यों निकालना यार। ठीक है, आओ चलो आओ देखो जल्दी से। तो ए का और बी का, तो ए का ओल्ड रेशियो क्या है सर? थ्री अपॉन फाइव। बी का क्या है? टू अपॉन फाइव। अब न्यू रेशियो क्या है सर? ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फाइव। और बी का न्यू रेशियो क्या है? एट अपॉन ट्वेंटी फाइव। बेटा एलसीएम लेंगे कितना आएगा? ट्वेंटी फाइव। और फिर नीचे वाले से डिवाइड ऊपर वाले से मल्टीप्लाई, तो नीचे वाले से डिवाइड किया कितना आया? फाइव आया। फिर फाइव को थ्री से इंटू किया कितना आया? फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव। और बेटा यहाँ पे कितना आ जाएगा? ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे फाइव, टेन माइनस एट, तो टू अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो क्लास आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। चलिए बहुत सुंदर। अब एक चीज़ देखिए, आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि सर सेक्रीफाइसिंग क्यों निकाल क्यों रहे हैं, जब आंसर ये तो सेम सेम लग रहा है, ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइसिंग रेशियो लग रहा है, तो क्या सर ये हर केस में रहेगा? आंसर है नहीं, सिर्फ दो केस में आपको ओल्ड रेशियो और सेक्रीफाइसिंग रेशियो सेम दिखेंगे, लेकिन आगे जो दो तीन केस में और आगे कराऊंगा उसमें नहीं सेम दिखेंगे। क्लियर हो गया? तो अगर क्वेश्चन कह रहा है तो आपको निकालना पड़ेगा, और अगर नहीं कह रहा है और अगर आपको दिख रहा है कि सर ये केस नंबर वन है तो आपको सेक्रीफाइसिंग निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ओल्ड में ही आप सेक्रीफाइसिंग क्या कर लीजिएगा, मान लीजिएगा, क्योंकि आंसर वही आएगा। नहीं तो कैलकुलेट करने में ज़्यादा से ज़्यादा दस या बीस सेकंड तो लग रहा है, कैलकुलेट ही कर लीजिएगा, क्या दिक्कत है, मन का भरम टूट जाए क्या दिक्कत है, सही है ना। तो केस नंबर वन समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब हम बात करते हैं अपने केस नंबर टू की। तो हेडिंग डालिए ज़रा केस नंबर टू, लिखिए ज़रा, when new partner bring his share, bring his share from old partner in equally form, in equal equal form या equally form, in equal equal form. Sir मतलब क्या है इसका? इसका मतलब ये है बेटा कि जो नया पार्टनर है, जो आपका क्या है, नया पार्टनर है, वो पुराने पार्टनर से अपना हिस्सा, क्या बोला मैंने, अपना हिस्सा बराबर बराबर अनुपात में क्या कर ले रहा है, प्राप्त कर ले रहा है। बराबर बराबर अनुपात में क्या कर ले रहा है बेटा, प्राप्त कर ले रहा है। आओ देखते हैं ज़रा क्वेश्चन से। देखो ज़रा, जैसे दो पार्टनर हैं, नाम क्या है, ए और बी, और इनका रेशियो है थ्री इज टू टू। बेटा सी को इन्होंने एडमिट किया वन अपॉन फाइव शेयर के लिए। अगर इतनी जानकारी है तो ये हो गया केस नंबर वन। लेकिन इसके आगे अगर एक शब्द लिखा है, क्या लिखा है, new partner, new partner taken his share, taken his share from old partner, from old partner in equal equal ratio, in equal equal ratio. तो बेटा जब ये दो लाइन आपको देखने को मिल जाए, कौन सी लाइन, ये वाली इक्वल इक्वल वाली, तो इसको हम क्या कहेंगे, केस नंबर दो कहेंगे। इसको क्या कहेंगे भैया, केस नंबर दो कहेंगे। तो सर अब यहाँ पर हम कैसे कैलकुलेट करेंगे अपना न्यू पीएसआर? तो इस तरीके से, इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो न्यू पार्टनर है, ये जो आपका क्या है, न्यू पार्टनर है, इसने ओल्ड पार्टनर से कितना हिस्सा प्राप्त किया। अब बताओ न्यू पार्टनर कितने के लिए आ रहा है, one upon five. Old partner कौन है सर, ए है और बी है। कितना हिस्सा प्राप्त किया सर, इक्वल इक्वल। तो इक्वल इक्वल मतलब बराबर बराबर ना, हम एक और एक लिख दें, हम क्या लिख दें, एक और एक लिख दें, यानी ए से इसने कितना प्राप्त किया, एक बटा दो, और बी से कितना प्राप्त किया, एक बटा दो। सर मान लो तीन पार्टनर होते तो, तो फिर बेटा फिर एक हो जाता, एक बटा तीन हो जाता। तो मान लो चार होते तो एक बटा चार हो जाता। क्यों कंफ्यूज हो रहे हो? अब क्या करें सर? अब कुछ नहीं करना है, अब सिर्फ इनको मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है भाई? मल्टीप्लाई, मतलब one upon five into one upon two, one upon five into one upon two. Sir क्या बात कर रहे हो, कैसे करेंगे? देखो पहला, ये वाला पहला पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? अब दूसरा, तो अब देखो ए ने सी को कितना दिया, उसके हिस्से का एक बटा दो, तो यानी कितना, वन अपॉन टेन। अच्छा एक बात बताओ, मेरा एक छोटा सा सवाल है, वन अपॉन टेन बड़ा है या वन अपॉन फाइव बड़ा है? कितने लोगों को ऐसा लगता है कि सर वन अपॉन टेन बड़ा है? कोई है ऐसा क्लास में? अगर है तो बता दीजिए। हाँ, चेहरा बता रहा है कि आपको लगता है सर वन अपॉन टेन बड़ा है। बेटा वन अपॉन टेन का मतलब है दसवां हिस्सा, और वन अपॉन फाइव का मतलब है पांचवा हिस्सा। मतलब एक ऐसे समझो कि मान लीजिए एक ज़मीन है, ठीक है, ठीक है भैया, दो लोग हैं, दो लोग हैं, इनके पांच लड़के थे, इनके दस लड़के थे, ऐसे समझो इनके पांच लड़के थे और इनके कितने लड़के थे, दस। पहले वाले केस में किसको ज़्यादा ज़मीन मिलेगी, जिसके पांच लड़के हैं या जिसको दस लड़के हैं? अब समझ में आया? समझ में आया? हाँ, तो ये कॉन्सेप्ट दिमाग से भूल जाइए कि सर जिसका नीचे वाला अगर बड़ा है तो वही बड़ा है, वो छोटा है बेटा, ऊपर वाला अगर बड़ा रहता तो बड़ा मानते हैं हम, ठीक है भैया। चलिए खैर, यहाँ पे ए का आ गया, अब बी का इसी तरीके से निकाल लीजिए। तो बी ने उसके हिस्से का एक बटा दो दिया है, यानी कितना, एक बटा दस दिया है। क्लियर हो गया। अब क्या करें, अब सीधा न्यू रेशियो निकालो। न्यू रेशियो सबसे पहले ए का, फिर बी का, और फिर किसका, सी का। तो ए का ओल्ड रेशियो क्या था, थ्री अपॉन फाइव, और इसने सी को कितना दे दिया, वन अपॉन टेन। बी का ओल्ड हिस्सा क्या था, टू अपॉन फाइव, कितना दे दिया, वन अपॉन टेन। अच्छा सी कितने के लिए आ रहा था, वन अपॉन फाइव, क्योंकि बेस बराबर करना रहेगा। तो एलसीएम यहाँ पे कितना आ जाएगा, टेन, यहाँ पे कितना आएगा बेटा, दो आएगा, और दो यहाँ पे छः माइनस एक, ठीक है। अरे जब फाइव को टेन से डिवाइड करेंगे तो दो ही आएगा ना, और दो को तीन से गुणा करेंगे कितना आएगा, छः, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा बेटा, फाइव अपॉन टेन।
क्या आ जाएगा? फाइव अपॉन टेन। बात समझ में आ गई। अब उसके बाद इसका देख लेते हैं, इसमें कितना आएगा बेटा? यहाँ पे भी टेन, यहाँ पे दो, चार और एक, तो कितना आ गया बेटा? थ्री अपॉन टेन। और यहाँ पे बेस बराबर करने के लिए दो से ऊपर दो से नीचे, तो टू अपॉन टेन। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? तो ये है हमारा केस नंबर टू। समझ में आ गया भैया? अब इसी के आगे हम तुरंत इसका क्या निकाल लेते हैं, सेक्रीफाइसिंग भी निकाल लेते हैं। ठीक है, इसका भी तुरंत क्या निकाल लेते हैं, sacrificing. Ratio, old ratio minus new ratio. ठीक है, आगे देखेंगे तो ए का और बी का, ए का ओल्ड रेशियो क्या है बेटा? थ्री अपॉन फाइव, और न्यू रेशियो क्या है? Five upon ten. बी का क्या है? Two upon five minus three upon ten. C से आपको कोई मतलब ही नहीं है। एलसीएम कितना आया? टेन। यहाँ पे कितना आएगा? टू, सिक्स माइनस फाइव, तो वन अपॉन क्या आ गया? टेन। यहाँ पे बेटा कितना आएगा? Ten, two, four minus three, one upon ten. तो बेटा एस आर कितना आ गया आपका? वन इज टू वन। समझ में आ गया जी? इन दोनों केस में आपका सेक्रीफाइसिंग, ठीक है, जैसे पहले वाले केस में ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइसिंग रेशियो था, दूसरे केस में जो आपका गिवन शेयर है, मतलब जो दिया जा रहा है वही आपका सेक्रीफाइसिंग है। जो आपका दिया जा रहा है, भाई दे कितना रहे हो आप, बराबर बराबर ना, तो सेक्रीफाइसिंग आ गया कि नहीं आ गया? हिंट पकड़ लो थोड़ा सा, क्लियर हो गया? चलो, तो इसी, इसी पे आपका केस नंबर टू भी यहीं पे क्या होता है, समाप्त होता है। अब बारी किसकी? केस नंबर थ्री की। आइए केस नंबर थ्री देखते हैं। केस नंबर थ्री लिखेंगे, when new partner taken his share from old partner, from old partner in, आगे देखिए पहला point, when new partner taken his share from old partner, in हटा दीजिए एक minute, is specific ratio, is specific ratio, specific ratio इसको कहते हैं निश्चित अनुपात। क्या कहते हैं बेटा? निश्चित अनुपात। अभी बताऊंगा कैसे, ठीक। फ्रॉम रेशियो, फ्रॉम रेशियो, और तीसरा है आपका is, is to ratio, is to ratio, ठीक है, इज टू रेशियो। देखिए ध्यान से सुनिएगा, ये जो तीन शब्द मैंने आपको लिखे हैं, फ्रॉम रेशियो, इज टू रेशियो या स्पेसिफिक रेशियो, ये तीनों रेशियो आपको कुछ डिनोट करेंगे। कैसे? जैसे अगर स्पेसिफिक रेशियो है, स्पेसिफिक रेशियो का मतलब जैसे मान लीजिए दो पार्टनर हैं, इनका ratio three is to two है, सी एडमिट हो रहा है वन अपॉन फाइव शेयर के लिए, C taken his share, taken his share from A and B, one upon two and one upon three. मतलब ए से वो कितना ले रहा है, एक बटा दो, बी से कितना ले रहा है, एक बटा दो, सॉरी एक बटा तीन। तो ये जो आपका पॉइंट दिया गया है इसको हम कहते हैं स्पेसिफिक रेशियो, यानी जहां पे अनुपात आपका क्या रहे, निश्चित रहे।
ठीक है, जहाँ पे साफ साफ पता है कि सर ए से इतना लिया जा रहा है, बी से इतना लिया जा रहा है। ठीक है, जैसे इससे पहले वाले केस में जो केस नंबर टू आप पढ़ रहे थे तो वहाँ लिखा था इक्वल इक्वल, लेकिन कितना इक्वल ये नहीं पता था। लेकिन इसमें साफ साफ बता दिया कि सर ए से एक बटा दो लेना है और बी से एक बटा तीन लेना है, तो इसमें कोई समस्या ही नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई एक बात बताओ, जब हमको पहले से पता है कि मेरा हिस्सा कितना है, तीन बटे पाँच है, और मैंने नए पार्टनर को एक बटा दो दे दिया, तो क्या मैं डायरेक्ट नहीं माइनस कर सकता न्यू रेशियो निकालने के लिए? तो अगर स्पेसिफिक रेशियो है यानी निश्चित अनुपात है, तो आप डायरेक्ट क्या करेंगे, माइनस करेंगे। आप क्या करेंगे डायरेक्ट बेटा, माइनस करेंगे। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? उसी तरीके से जैसे ही बी की बात करोगे, बी का कितना है आपका टू अपॉन फाइव, और इसने कितना दिया है one upon three. Direct minus करेंगे, न्यू रेशियो लाएँगे कि नहीं लाएँगे? लाएँगे। जल्दी से बताइए एलसीएम कितना आया यहाँ पे, टेन। यहाँ पे कितना आएगा टू, सिक्स माइनस फाइव यानी वन अपॉन टेन। यहाँ पे कितना आएगा आपका, यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन। ठीक है, यहाँ पे आ गया फिफ्टीन। अब कितना आएगा थ्री, यहाँ पे सिक्स माइनस फाइव है ना, यहाँ पे कितना आ जाएगा वन अपॉन फिफ्टीन। और सी का न्यू रेशियो तो आपको दिया ही है, कितने से गुणा करेंगे, थ्री से, थ्री से, है ना, सही है। वेट करिए, देखिए अब आपको दो बेस बराबर करना है। आपको कितना बेस बराबर करना है, दो। यहाँ पे पंद्रह है, यहाँ पे दस है, यहाँ पे पाँच है। तो बेस बराबर करने के लिए क्या करें ऐसा, भाई एक बटा दस है, एक बटा पंद्रह है और एक बटा क्या है, पाँच है। बेस बराबर करना है और जिसका सबसे ज़्यादा रहता है उसी के अकॉर्डिंग हमको चलना पड़ता है। तो किसका ज़्यादा है, पंद्रह, यानी सबको हमें पंद्रह लाना है। क्या पंद्रह आ सकता है, पॉसिबल है? दस में पंद्रह कैसे आएगा? दो में तो आ सक, पाँच में तो आ सकता है, दस में पंद्रह कैसे आएगा सर? क्या करें ऐसा, क्या करिए आप, एलसीएम निकाल लीजिए। क्या निकाल लीजिए, एलसीएम निकाल लीजिए। तो एलसीएम निकालेंगे तो दस पंद्रह पाँच, बेटा पाँच से काटिए, दो तीन एक।
तीन, दो, एक एक। चलिए अब दो से एक एक एक, पाँच गुणे तीन गुणे दो कितना आ गया? तो तीस, यानी आपका जो इक्वल बेस होगा वो कितना होगा? तीस। इक्वल बेस कितना होगा? तीस, तभी जाके आपका आंसर मैच करेगा। तो यहाँ पे कितने से गुणा कर दें? तीन से, तो ये आ गया तीन बटे तीस। यहाँ पे किससे गुणा कर दें? दो से, तो यहाँ पे कितना आ गया? दो बटे तीस। यहाँ पे किससे गुणा कर दें? छः से, तो छः बटे तीस। तो new ratio A B C का कितना आ गया आपका? तीन दो छः। क्लियर हो गया बेटा? क्लियर हो गया? नोट डाउन करेंगे। ठीक है, जल्दी से इसको नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। इसका सेक्रीफाइसिंग आप लोग निकालिए ज़रा, तब तक हम अगले केस पे तक चलते हैं।
चलिए देखेंगे, चलिए आइए देखते हैं। तो अब अगले केस की तरफ बढ़ते हैं। तो स्पेसिफिक रेशियो समझ में आ गया सबको। चलिए अब दूसरा हम इज टू वाला देखते हैं। कौन सा वाला देखते हैं बेटा? इज टू। इज टू में ये दो बिंदी बहुत ध्यान से आप लोग याद रखिएगा। अगर ये दो बिंदी आपको दिखे, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे इज टू। क्या कहेंगे? इज टू। जैसे, और पहले देखो ज़रा, जैसे दो पार्टनर, फिर से वही, इनका ratio three is to two, C को इन्होंने एडमिट किया वन अपॉन फाइव शेयर के लिए, ठीक है। आगे देखो शब्द क्या लिखा है, C taken his share, taken his share from A and B in the form of one is to two ratio. ध्यान से सुनिएगा, one is to two ratio. Question क्या कह रहा है? कह रहा है दो पार्टनर, इनका Profit Sharing Ratio कितना? Three is to two. C कितने के लिए एडमिट हुआ? एक बटे पाँच शेयर के लिए। सी ने अपना शेयर किससे लिया? ए और बी से लिया। और कैसे लिया सर? इस टू के फॉर्म में। क्या बोला था मैंने इस लाइन को? इस टू बोला था ना। तो जब इस तरीके का क्वेश्चन आपके सामने आए तो आपको सबसे पहले करना है मल्टीप्लाई। क्या करना है बेटा? मल्टीप्लाई। और फिर उसके बाद क्या करना है? माइनस करना है। पहले क्या करना है? मल्टीप्लाई, और फिर क्या करना है? माइनस। सर किसका मल्टीप्लाई करेंगे? सबसे पहले ये पता करेंगे कि ए ने अपना हिस्सा सी को कितना दिया, बी ने अपना हिस्सा सी को कितना दिया, क्योंकि इन्होंने अपने हिस्से का ही तो वन इस टू टू दिया है, है ना। ए ने अपना हिस्सा, ए का हिस्सा था कितना सर? थ्री अपॉन फाइव, और इसने सी को कितना दे दिया? वन अपॉन थ्री दे दिया। बी का हिस्सा कितना था? टू अपॉन फाइव, और इसने कितना दे दिया? टू अपॉन थ्री दे दिया। तो कितना आया बेटा? थ्री अपॉन फिफ्टीन, और यहाँ पे फोर अपॉन फिफ्टीन। ये वो हिस्सा है जो कि क्या किया गया है? सेक्रीफाई किया गया है।
अब ये इस तरीके का जब आप रेशियो देख रहे हैं तो अब ये स्पेसिफिक रेशियो में कन्वर्ट हो गया कि नहीं कन्वर्ट हो गया, बताइए? स्पेसिफिक रेशियो में हमने इसको कन्वर्ट कर दिया कि नहीं कर दिया? और जब स्पेसिफिक रेशियो में हमने कन्वर्ट किया तो अब डायरेक्ट क्या करेंगे, माइनस ही तो करेंगे। क्या करेंगे अब, डायरेक्ट माइनस करेंगे ना। चलो माइनस करो अब जल्दी से। तो A new ratio, B new ratio. तो ए का ओल्ड रेशियो क्या था बेटा, थ्री अपॉन फाइव, और इसने सी को कितना दे दिया, थ्री अपॉन फिफ्टीन। बी का ओल्ड रेशियो क्या था, टू अपॉन फाइव, और इसने कितना दे दिया, फोर अपॉन फिफ्टीन। एलसीएम कितना आएगा बेटा, फिफ्टीन, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे कितना आएगा थ्री, और थ्री का थ्री से करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स अपॉन फिफ्टीन। यहाँ पे बेटा कितना आएगा, यहाँ पे six minus four two by fifteen. बेटा सी का बेस, हाँ सी का ज़रा वो निकालो, कितना रेशियो था, वन अपॉन फाइव था ना, तीन से ऊपर तीन से नीचे, कितना आ जाएगा बेटा, थ्री अपॉन फिफ्टीन। इनका ज़रा सेक्रीफाइसिंग निकालेंगे सभी लोग और मुझे आंसर भेजेंगे जल्दी से। सेक्रीफाइसिंग आपका कितना आ जाएगा भाई, सेक्रीफाइसिंग आ जाएगा आपका three up three is to four आएगा, थ्री इज टू फोर। यहाँ पे लिखा भी तो है मैंने यार, करके देखिए। तो।
एस आर कितना आएगा आपका? Three upon five minus six upon fifteen, और यहाँ पे two upon five minus two upon fifteen. LCM लिया मैंने पंद्रह, यहाँ पे कितना आ जाएगा? तीन, नाइन माइनस सिक्स, ठीक। इसमें क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या भाई क्लास क्या करवा रहे हो मेरे से? हाँ तो हम कर क्या रहे हैं? यहाँ पे थ्री सिक्स माइनस टू, भाई मेरा तो आंसर आ गया। अब किसी का अगर कुछ अलग आ रहा है तो बेटा आपने अभी तक बेस को समझा नहीं है, फिर आपने इसका मतलब आप एकदम कच्चे नींबू हैं और आप गलती कर रहे हैं, और गलती आपकी नहीं है, ये भी आप जानिए, गलती समय की है। गलती क्या है? समय की है। बैठ जाइए, ठीक है भैया, हो गया बेटा। चलिए अब एक और देख लेते हैं, लास्ट केस है आपका। तो देखिए ये स्पेसिफिक रेशियो भी डाल दिया, बता दिया मैंने, इस टू भी बत, ये फॉर्म इस टू वाला भी बता दिया। अब एक शब्द आपको और देखने को मिलेगा, ध्यान से समझिए, एक शब्द आपको मिलेगा फ्रॉम शेयर और आ, एक होगा from share is to share या ऑफ हिज शेयर होगा बेटा, of his share, of his share. ध्यान से समझिए दो चीज, एक दिखेगा आपको फ्रॉम शेयर और एक दिखेगा आपको ऑफ हिज शेयर। जब फ्रॉम शेयर रहेगा तो आप डायरेक्ट माइनस करेंगे और ऑफ हिज शेयर रहेगा तो आप क्या करेंगे, पहले मल्टीप्लाई करेंगे और फिर क्या करेंगे, माइनस करेंगे। मतलब अभी जैसे आपने ऊपर वाला केस को क्या किया है, सॉल्व किया है, बस यही अंतर है और कुछ नहीं अंतर है। तो आपका इसी के साथ न्यू Profit Sharing Ratio वाला कॉन्सेप्ट भी यहीं पे क्या होता है, समाप्त होता है। अब आपको करना क्या है, जो कि आप लोग बिल्कुल नहीं करते हो, ठीक है, बिल्कुल लाइक बिल्कुल काम नहीं करते हो। मैं नहीं कहूँगा कि आप मेरा वीडियो लाइक करो, शेयर करो, फलाने करो, धमाके करो, लेकिन कम से कम यार अपने लिए तो पढ़ो। जो प्रीवियस में चीज़ें पढ़ाई गई हैं उसके सवाल तक आप लोगों ने अभी तक नहीं किया है। आपने देखिए मेरे से ब-, ब-, वो बहस मत करिए बेमतलब का, ठीक है, नहीं तो सीधा भी क्लास के बाहर निकालूंगा आपको। एक सवाल पूछो तो अभी किए हैं किए हैं, क्या किए हो यार, क्या किए हो अभी तक तुम? एक सवाल का आंसर नहीं आ रहा है और बकायदी मार रहे हो आप, किए हैं। अरे कम से कम अपने आप से झूठ मत बोलो यार, मुझसे झूठ बोल रहे हो चलो ठीक है, अपने आप से मत बोलो। चेहरे में जब देखते हो, शीशे में आईना अपना देखते हो चेहरा कैसा लगता है? अरे अपने लिए पढ़ लो भैया, अपने लिए पढ़ लो, मेरे लिए ना पढ़ो। एक महीना बाद पेपर है, लेकिन अभी भी आप लोगों के अंदर अभी भी वही बचपना पड़ा है, अभी भी आप वही सोच रहे हो कि भैया स्कूल का पेपर है, पास हो जाएंगे किसी तरीके से। बोर्ड का पेपर है यार, बोर्ड का पेपर है, कम से कम अब तो सीरियस हो जाओ। कल की क्लास में हम आपको रीवैल्यूएशन वाला कॉन्सेप्ट कराएंगे और आपसे उम्मीद ये करते हैं कि जितना भी आप लोगों ने प्रीवियस का पढ़ा है उसको आप अपना पढ़कर आएंगे, और इस शनिवार को जितना आपको पढ़ाया गया है उस सब का पूरा का पूरा आप लोगों से टेस्ट लिया जाएगा। इस बात के लिए तैयार रहिए आप लोग।